नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः Target with Alok online institute में। मैं गौरव रंजन। खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा हमारे यहाँ प्रारंभ हो चुकी है और बैच सफलतापूर्वक संचालित किया जा रहा है। यदि अभी भी आपके पास मौका है, यदि कोई आप लोग में से एडमिशन लेना चाहता है तो यह हमारा नंबर है। इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से BEO Entry लिखकर भेज देना। थोड़ा याद रखिएगा, पहले जो हमारा नंबर था वो चेंज हो गया है, ठीक ना। अब ये नंबर है eight three eight two nine double five six nine four. अब यह नंबर है, पहले जो नंबर था वह चेंज हो गया है, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं आपसे। अब आपको इस नंबर पर करना है मैसेज WhatsApp लिखकर BEO entry eight three eight two nine double five six nine four, इस नंबर पर आप BEO Entry करके मैसेज कर दीजिएगा, पूरी प्रक्रिया आपको समझा दी जाएगी, ठीक है। चलिए, अभी तक हम लोग भारतीय पठार पढ़ रहे थे, आज उसके आगे का एक नया टॉपिक है और इस नए टॉपिक का नाम है भारत की महत्वपूर्ण नदियां। तो हम लोग भारत की नदियों को समझेंगे। उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो रही होंगी। उसके बाद जैसे आपका सिलेबस हो जाएगा, हम आपको प्रैक्टिस भी कराएंगे और प्रैक्टिस अच्छे से कराई जाएगी आपको, ताकि कोई भी प्रश्न आपका ना छूटे। प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कराई जाएगी ताकि आपका कोई भी प्रश्न ना छूटे, ठीक ना। चलिए, तो हम भारत की नदियों की बात करते हैं। अगर भारत की नदियों को हम देखें तो भारत की नदियों का हमने दो भागों में विभाजन किया। भारत की नदियों को कितने भागों में विभाजित किया? तो भारत की नदियों को हमने दो भागों में विभाजित कर लिया। किस आधार पर विभाजित किया? उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर। किस आधार पर? उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर। तो हम ऐसे लिखेंगे, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा, उत्पत्ति एवं जल की मात्रा, ठीक ना। उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर भारत में दो प्रकार की नदियां पाई जाती हैं। कौन सी दो प्रकार की नदियां हैं? तो <clears throat> एक नदी होती है उत्पत्ति एवं जल की मात्रा के आधार पर, जिनकी उत्पत्ति हिमालय क्षेत्र से हो रही है, तो हिमालय क्षेत्र से होने के कारण हिमालयी नदी, हिमालयी नदियां। और चूंकि अगर आप अच्छे से देखेंगे तो लिखा है हिम, हिम का अर्थ क्या होता है? तो हिम का अर्थ होता है बर्फ। तो जैसे बर्फ पिघलती है इन नदियों में जल आ जाता है। तो जल के आ जाने के कारण इस नदियों में वर्ष भर जल पाया जाता है और वर्ष भर जल पाए जाने के कारण इनको एक नाम और दिया जाता है, इनको एक नाम दे दिया जाता है बारहमासी नदियां। क्या नाम दे दिया जाता है? वर्ष भर जल पाया जाता है इसलिए बारहमासी नदी बोलते हैं। कौन सी नदी बोलते हैं? बारहमासी नदियां। कौन सी नदियां बोलते हैं? तो इनको बारहमासी नदियां बोलते हैं। और हमेशा जल पाए जाने के कारण, बारह मास इनमें जल पाए जाने के कारण इनको एक नाम और दे दिया गया और इनको एक नाम दे दिया गया सदाबहार नदियां। क्या नाम दे दिया गया? सदाबहार नदियां, ठीक ना। तो एक नाम इनका क्या हो गया? एक नाम इनका हो गया सदाबहार।
एक नाम इनका क्या हो गया? तो इनका एक नाम हो गया सदाबहार नदियां, ठीक ना। तो हिमालयी नदियां, बारहमासी नदियां या कौन सी नदियां या सदाबहार नदियां, ठीक ना। अगर हम एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं कौन कौन सी नदी इसके अंतर्गत आती हैं, तो इनके अंतर्गत आती है सिंधु एवं उसकी सहायक नदी, जैसे सिंधु है, जैसे झेलम है, जैसे चेनाब है, जैसे रावी है, जैसे ब्यास है, जैसे सतलज है। ब्यास के बाद कौन सी नदी है? ब्यास के बाद सतलज है। उसके बाद है आपकी गंगा है, गंगा के बाद कौन सी है? गंगा के बाद यमुना है, और कौन सी है? तो ब्रह्मपुत्रा है। गंगा की सहायक नदियां आ जाएंगी, जैसे रामगंगा, जैसे कौन सी नदी आ जाएगी? रामगंगा। जैसे कौन सी नदी आ जाएगी? गोमती, ठीक ना। रामगंगा है, गोमती है, गंडक है, ठीक ना, कोशी है, गंडक है, गंडक के बाद क्या है? कोशी है, महानंदा है, महानंदा अलग है और महानदी अलग है। तो ये सभी नदियां हैं। तो ये सारी की सारी नदियां हैं, ये सारी सभी नदियां किसमें शामिल हैं? हिमालयी नदियां में या बारहमासी नदियों के अंतर्गत इनको शामिल किया जाता है। हिमालयी नदियां या बारहमासी नदियों के अंतर्गत इनको शामिल किया जाता है, ठीक ना। चलिएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका। अगला देखते हैं, जो उत्पत्ति और जल की मात्रा के आधार पर हमारी दूसरी नदी है वो दक्षिण भारतीय क्षेत्र से निकलती हैं। दक्षिण भारत की नदियां बोलते हैं, क्योंकि जो हमारा दक्षिण भारत का क्षेत्र है, जो हमारा दक्षिण भारत का क्षेत्र है, इस दक्षिण भारतीय क्षेत्र में, इस दक्षिण भारतीय क्षेत्र में यहाँ पर तीन ओर जल है और तीन ओर जल पाए जाने के कारण इसको हम क्या नाम से जानते हैं? इसको हम प्रायद्वीप के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानेंगे? प्रायद्वीप के नाम से भी जानते हैं, ठीक ना। तो दक्षिण भारत की नदियां, दक्षिण भारत, दक्षिण भारत की नदियां, या इन्हीं को एक नाम और दिया जाता है दक्षिण भारत की नदियां या बरसाती नदियां, क्योंकि बरसात के समय पानी पाया जाएगा, बरसाती नदियां, और एक नाम और दे दिया जाएगा, क्योंकि दक्षिण भारत को हम प्रायद्वीप बोलते हैं इसलिए एक नाम है इनका प्रायद्वीपीय नदियां। कौन सी नदियां हैं यहाँ पर? तो एक और नदियां हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो नदियां हैं नदियों का नाम है प्रायद्वीपीय नदियां। कौन सी नदियां हैं? प्रायद्वीपीय। अगर बात करते हैं कि कौन कौन सी नदियां आती हैं, तो इनके अंतर्गत आती है आपकी महानदी, इनके अंतर्गत आती है आपकी गोदावरी, इनके अंतर्गत आती है आपकी कृष्णा, और कौन सी आ जाती है? बेतवा, बेतवा एक नदी और आ जाती है आपकी केन, बेतवा, केन, और कौन सी आ जाती है आपकी चंबल, ठीक है ना। उसके बाद आपकी कौन सी नदी इसमें शामिल है? तो इसमें एक नदी और शामिल है दामोदर, ठीक ना, और दामोदर हो गई। चलिए उसके बाद एक नदी और इसमें शामिल है सोन, माही, ठीक ना, नर्मदा, ताप्ती, ठीक ना, मांडवी नदी, मांडवी, भरतपुज्या, भरतपुज्या। तो ये सभी नदियां इसमें शामिल हैं। तो ये सभी की सभी नदियां इसमें शामिल हैं। दक्षिण भारत की नदियां या बरसाती नदियों के अंतर्गत इन सभी नदियों को शामिल किया जाता है। इतना आपको याद रखना है। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम एक एक से नदियां पढ़ेंगे, ठीक ना। तो हम हिमालय की नदियों से स्टार्ट करते हैं, हिमालय की नदियों को समझते हैं, ठीक है ना। हिमालय की नदियों में हम गंगा नदी से प्रारंभ करते हैं। हिमालय की नदियों में किस नदी से प्रारंभ करते हैं? गंगा नदी से प्रारंभ करते हैं, गंगा, ठीक ना, भारत की सबसे लंबी नदी। कौन सी नदी है? नदी का नाम है गंगा, भारत की सबसे लंबी नदी। लंबाई की बात करें तो 2525 किलोमीटर। लंबाई की अगर बात करते हैं तो लंबाई कितनी हो जाएगी इसकी? तो इसकी लंबाई हो जाएगी 2525 किलोमीटर, ठीक ना। बात समझिएगा अच्छे से, 2525 किलोमीटर। गंगा नदी जो है वो भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत की सबसे लंबी नदी। तो भारत की सबसे लंबी नदी का नाम, तो भारत की सबसे लंबी नदी का नाम है गंगा, ठीक ना। ये गंगा नदी जो है ये भारत के पांच राज्यों से प्रवाहित होती है। उत्तराखंड, उत्तराखंड के बाद आती है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद जाती है बिहार, बिहार के बाद कहाँ चली जाती है? बिहार के बाद झारखंड जाती है, और झारखंड के बाद कहाँ चली जाती है? तो झारखंड के बाद चली जाती है पश्चिम बंगाल। झारखंड के बाद कहाँ जाती है? तो झारखंड के बाद चली जाती है नदी पश्चिम बंगाल में, ठीक ना। समझिएगा बात। आपसे एक नया प्रश्न करेगा कि गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई कहाँ पर है? गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई कहाँ पर है? तो गंगा नदी की जो सर्वाधिक लंबाई है वो उत्तर प्रदेश में है। अब आपको ये पता लगाना है कि गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में तो है, गंगा नदी की उत्तर प्रदेश में कितनी लंबाई है ये आपको पता लगाना है, ठीक ना। सर्वाधिक लंबाई गंगा नदी की उत्तर प्रदेश में, और सबसे कम पूछा जाए तो झारखंड, न्यून न्यूनतम लंबाई इसकी, इसकी लंबाई क्या है? तो यहाँ पर इसकी लंबाई न्यूनतम लंबाई इसकी कहाँ पर? झारखंड में, ठीक ना। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़े। चलिएगा, देखिएगा गंगा नदी का जो निर्माण होता है वो कई सारी नदियों के मिलने के बाद होता है। गंगा नदी का निर्माण कई सारी नदियों के मिलने के बाद होता है। जैसे सबसे पहले दो नदी आ रही हैं, एक नदी का नाम है धौली गंगा, एक नदी का नाम है धौली गंगा और दूसरी नदी का नाम है विष्णु गंगा। एक नदी का नाम है धौली गंगा और दूसरी नदी का नाम, तो दूसरी नदी का नाम है विष्णु गंगा। ये दोनों नदियां यहां पर आकर मिलती हैं।
जहां पर आकर मिलती है, यहाँ पर एक प्रयाग है और इस प्रयाग का नाम क्या है? तो इस प्रयाग का नाम है विष्णु प्रयाग। इस प्रयाग का नाम क्या है? तो इस प्रयाग का नाम है विष्णु प्रयाग। कौन सा प्रयाग है? तो यहाँ पर एक प्रयाग है जिसका नाम है विष्णु प्रयाग। जब ये विष्णु प्रयाग पर मिल जाती हैं तो यहाँ से न्यू नदी का निर्माण होता है। यहाँ से एक न्यू नदी का निर्माण होता है। इस न्यू नदी का नाम क्या है? जो ग्रीन कलर से बनाए हम, इसका नाम है अलकनंदा। कौन सी नदी है? तो यहाँ पर एक नदी है अलकनंदा। ये अलकनंदा नदी है। अलकनंदा नदी से एक नदी इस साइड से आकर मिलती है। अलकनंदा नदी से जो नदी आकर मिलती है, इस नदी का नाम है पिंडार नदी। अलकनंदा से जो नदी आकर मिलती है, इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है पिंडार नदी। और पिंडार नदी अलकनंदा से जहां पर मिलती है, यहाँ पर एक प्रयाग है और यहाँ पर जो प्रयाग है, इस प्रयाग का नाम है कर्ण प्रयाग। कौन सा प्रयाग यहाँ पर? तो यहाँ पर एक प्रयाग है, इस प्रयाग का नाम है कर्ण प्रयाग। जैसी कर्ण प्रयाग पर मिल जाती है, यहाँ से जो नदी का निर्माण होता है, अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा ही है। अभी भी इस नदी का नाम क्या है? तो अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा है। और इस अलकनंदा नदी से इस साइड से, अलकनंदा नदी से इस साइड से एक नदी निकलती है और आकर मिलती है। इस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम है मंदाकिनी। देखिएगा कहाँ से निकलती हैं, आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा कि कहाँ से निकलती हैं। इनके उद्गम स्थान किसी भी बुक में नहीं दिए गए होंगे आपको, इसलिए हम उद्गम स्थान आपको नहीं बता रहे हैं, ठीक ना। चलेगा, मंदाकिनी जहाँ पर अलकनंदा से मिलती है, यहाँ पर एक प्रयाग है और यहाँ पर जो प्रयाग है, इस प्रयाग का नाम है रुद्र प्रयाग। कौन सा प्रयाग है यहाँ पर? तो यहाँ पर एक प्रयाग है और इस प्रयाग का नाम क्या है? तो इस प्रयाग का नाम है रुद्र रुद्र प्रयाग। कौन सा प्रयाग है यहाँ पर? तो यहाँ पर जो प्रयाग है, इस प्रयाग का नाम है रुद्र प्रयाग, ठीक ना। अगला समझिएगा, उसके बाद रुद्र प्रयाग के बाद आगे नदी बढ़ती है, ठीक ना। अभी भी इस नदी का नाम क्या है? तो अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा है। अभी भी इस नदी का नाम क्या है? तो अभी भी इस नदी का नाम अलकनंदा है। अलकनंदा से इस साइड से दिख रहा है आपको यहाँ पर, हाँ, अलकनंदा से इस साइड से एक नदी आती है और अलकनंदा से जाके मिल जाती है। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है भागीरथी। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है भागीरथी नदी। और भागीरथी नदी, भागी अच्छे समझिएगा, ये भागीरथी नदी है। भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो भागीरथी नदी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। गंगोत्री ग्लेशियर से, उत्तराखंड में ग्लेशियर है गंगोत्री, यूके में है भागीरथी। भागीरथी नदी पर उत्तराखंड में एक बांध है, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है भागीरथी नदी पर कौन सा बांध है? तो बांध का नाम है टेहरी बांध। यहाँ पर जो बांध है, इस बांध का नाम क्या है? तो इस बांध का नाम है टेहरी बांध। कौन सा बांध है यहाँ पर? तो यहाँ पर जो बांध है, इस बांध का नाम है टेहरी बांध। अगर आपसे पूछा जाए कि, अगर आपसे पूछा जाए कि टेहरी बांध किस राज्य में है? तो टेहरी बांध आपका उत्तराखंड राज्य में है। किस नदी पर है? तो नदी का नाम है आपकी का, नदी का नाम है भागीरथी। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है भागीरथी नदी, आपको याद रखना है, ठीक ना। चलेगा, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हाँ, यहाँ पर देखिएगा, अभी जैसे ये नदी मिल जाती है, जैसे ये नदी मिल जाती है, यहाँ से एक नई नदी का निर्माण होता है और यहाँ से जो न्यू रिवर का निर्माण होता है, इस न्यू रिवर का नाम क्या है? तो इस न्यू रिवर का नाम है गंगा, ठीक ना। अब इस नदी का नाम क्या हो गया? अब कहीं जाके गंगा नदी का निर्माण हुआ। तो इतनी सारी नदियां मिलती हैं तब कहीं जाके गंगा नदी का निर्माण होता है। अभी तक ये गंगा नदी जो है, अभी तक ये गंगा नदी पर्वतों पे प्रवाहित हो रही थी। अभी तक गंगा नदी कहाँ पर प्रवाहित हो रही थी? तो अभी तक ये गंगा नदी जो है ये पर्वतों पर प्रवाहित हो रही थी। गंगा नदी सबसे पहले जिस मैदान में प्रवेश करती है उस मैदान का नाम क्या है? तो उस मैदान का नाम है हरिद्वार। उत्तराखंड के हरिद्वार में सबसे पहले प्रवेश करती है। कहाँ पर? उत्तराखंड के हरिद्वार में सबसे पहले यह प्रवेश करती है, आपको याद रखना है। कहाँ पर? उत्तरा उत्तराखंड के हरिद्वार में सबसे पहले प्रवेश करती है, ठीक ना। चलेगा, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप लोग, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए अगला देखिएगा। अब कहीं जाके इतनी सभी नदियां, इतनी सारी नदियां मिलने के बाद कहीं जाके अब गंगा नदी का निर्माण हुआ। अब गंगा नदी को आगे बढ़ते हैं हम, ठीक ना। तो अगर मैं आपसे पूछूं कौन सी दो नदियां थी जिनसे मिलकर गंगा नदी का निर्माण हुआ था, तो आपको याद रखना है, एक का नाम क्या था? एक का नाम भागीरथी था और दूसरे का नाम क्या था? तो दूसरे का नाम अलकनंदा था। एक का नाम भागीरथी और दूसरे का नाम क्या था? तो दूसरे का नाम अलकनंदा, ठीक ना। चलेगा, यहाँ से नदी का निर्माण हुआ। अब यहाँ से कौन सी नदी बन गई? गंगा। सबसे पहले किस मैदान में आती है? हरिद्वार। अब इसी में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तराखंड के बाद किस राज्य में आती है? तो उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती है? तो उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है बिजनौर से। उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती है? तो उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है बिजनौर। और बिजनौर से प्रवेश करने के बाद, बिजनौर से प्रवेश करने के बाद ये नदी आगे बढ़ती है उत्तर प्रदेश प्रयाग से होते हुए ये पहुंचती है आपके कहाँ? बिल्कुल उत्तर प्रदेश की बाउंड्री पर, उत्तर प्रदेश और बिहार के मध्य सीमा बनाती बलिया, बलिया जिले से होते हुए, ठीक है ना, बलिया कुशीनगर। तो हम कुशीनगर लिख दे रहे हैं यहाँ पर, कुशीनगर। बलिया कुशीनगर से होते हुए ये बिहार में चली जाती है, बिहार के बाद झारखंड और झारखंड के बाद पश्चिम बंगाल। जब यह नदी पश्चिम बंगाल में पहुंचती है, तो जब यह नदी पश्चिम बंगाल में पहुंचती है तो पश्चिम बंगाल में इस नदी पर एक बांध है और इस नदी पर जो बांध है, इस बांध का नाम है फरक्का बांध। और फरक्का बांध कहाँ पर है? तो फरक्का बांध जो है वो पश्चिम बंगाल में। फरक्का बांध कहाँ पर है? तो ये फरक्का बांध जो आपका वो पश्चिम बंगाल में है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि गंगा नदी किस बांध से दो भागों में विभाजित हो जाती है? गंगा नदी किस बांध से दो भागों में विभाजित हो जाती है? तो फरक्का बांध कहाँ पर? पश्चिम बंगाल। और यहाँ से गंगा नदी का दो भागों में विभाजन हो जाता है।
यहाँ से गंगा नदी का दो भागों में विभाजन हो जाता है। जब यहाँ से गंगा नदी दो भागों में विभाजित होती है तो एक भाग उसका पश्चिम बंगाल में चला जाता है, सॉरी एक भाग उसका बांग्लादेश में चला जाता है, तो बांग्लादेश को हम बीडी लिख देते हैं, ठीक ना। बांग्लादेश को हम किस नाम से लिख दे रहे हैं यहाँ पर, बीडी। और बीडी में इसको एक नाम दे दिया गया, बीडी में इसको नाम दे दिया जाता है पद्मा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है, पद्मा नाम से जानते हैं। और दूसरा भाग, ये दूसरा भाग पश्चिम बंगाल में प्रवाहित होता है, पश्चिम बंगाल डब्ल्यू बी। दूसरा भाग ये कहाँ प्रवाहित होता है, तो ये दूसरा भाग पश्चिम बंगाल में प्रवाहित हो रहा है और पश्चिम बंगाल में इसको एक नाम दे दिया गया, वेस्ट बंगाल में इसको एक नाम दे दिया गया और वेस्ट बंगाल में इसको नाम दिया जाता है हुगली नदी। पश्चिम बंगाल में इसको क्या नाम दिया जाता है, तो पश्चिम बंगाल में इसको एक नाम दे दिया गया, नाम दे दिया गया हुगली नदी। ये आपको याद रखना है, हुगली नदी, ठीक ना। इसी हुगली नदी किनारे एक महत्वपूर्ण शहर स्थित है। हुगली नदी किनारे जो महत्वपूर्ण शहर स्थित है, इस शहर का नाम क्या है, तो इस शहर का नाम है कोलकाता। कौन सा शहर है, तो यहाँ पर एक शहर है, इस शहर का नाम क्या है, तो इस शहर का नाम है कोलकाता, ठीक ना। अगला देखिएगा, यहाँ पर छोटा नागपुर पठार है और छोटा नागपुर पठार से एक महत्वपूर्ण नदी निकलती है। छोटा नागपुर पठार से एक महत्वपूर्ण नदी निकलती है और कोलकाता में जाकर ये हुगली नदी से मिल जाती है। कोलकाता में जाकर यह हुगली नदी से मिल जाती है। नदी का नाम क्या है, तो ये जो नदी है इस नदी का नाम है दामोदर। छोटा नागपुर पठार से निकलती है, मैंने पठारों में आपको पढ़ाया है। छोटा नागपुर पठार से निकलती कौन सी नदी, दामोदर नदी निकलती है। अगला समझिएगा, ये दामोदर नदी के द्वारा बंगाल में अधिक मात्रा में बाढ़ आती है। हमने आपको भारत के पठार पढ़ाया था कि दामोदर नदी से भारत को सर्वाधिक कोयला की प्राप्ति होती है, इसलिए दामोदर नदी की तुलना जर्मनी की रूर नदी से कर जाती है। जर्मनी की किस नदी से कर दी जाती है, रूर नदी से कर दी जाती है, ठीक ना। तो ये जो दामोदर नदी है, दामोदर नदी के द्वारा बंगाल में अधिक मात्रा में बाढ़ आती है और बंगाल में अधिक मात्रा में बाढ़ आने के कारण इस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो इस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है, ठीक ना। तो दामोदर को क्या कहा जाता है, दामोदर को एक नाम दे दिया जाता है, नाम दिया जाता है बंगाल का शोक। बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो बंगाल का शोक जो है वो दामोदर नदी को कहा जाता है, ठीक ना। इतनी बात क्लियर है। दामोदर नदी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है। भारत में तीन नदियां ऐसी हैं जो भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती हैं। कौन कौन सी तीन नदियां हैं जो भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती हैं? एक नदी का नाम है आपकी क्या, तो एक नदी का आपकी नाम है नर्मदा, एक नदी का नाम है ताप्ती और अगली नदी का नाम क्या है, तो अगली नदी का नाम है दामोदर। तो तीन नदियां भारत में ऐसी हैं जो भ्रंश घाटी में क्या होती हैं, भ्रंश घाटी में तीन नदियां प्रवाहित होती हैं। भ्रंश घाटी में तीन नदियां क्या होती हैं, प्रवाहित होती हैं, आपको याद रखना। चलिए इतना स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक ना। अगला देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा पर यहाँ पर एक पठार है।
मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा पर यहाँ पर जो पठार है, इस पठार का नाम अमरकंटक पठार है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा पर। एक नदी निकलती इस इस दिशा में बह, ऐसे बहती है पूर्व से पश्चिम की ओर, और एक नदी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है। तो जो नदी ये क्या है, ये तो अमरकंटक पठार है। कौन सा पठार है यहाँ पर? तो यहाँ पर एक पठार है, इस पठार का नाम है अमरकंटक पठार। इस अमरकंटक पठार से एक नदी निकलती है और ये नदी जाके बिहार की राजधानी पटना, बिहार की राजधानी पटना में मिल जाती है। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है सोन नदी। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है सोन नदी। और सोन नदी जहां पर अपन, जहां पर गंगा से मिलती है उसका नाम है पटना। तो <clears throat> सोन नदी अपना पानी किसको दे रही है? तो सोन नदी अपना पानी गंगा को दे रही है। ऐसी नदी जो अपना जल किसी दूसरे नदी को दे दे, ऐसी नदी जो अपना जल किसी दूसरे नदी को दे दे, उस नदी की सहायक नदी कहलाती है। क्या कहलाती है? उस नदी की सहायक नदी कहलाती है। तो आपसे पूछा जाएगा सोन नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो सोन नदी जो है वो दामोदर नदी है, सॉरी सोन नदी जो है वो गंगा नदी की सहायक नदी है। और दामोदर किसकी सहायक नदी है? तो दामोदर नदी अपना पानी किस नदी को दे रही है? हुगली को। तो दामोदर नदी जो है वो हुगली नदी की सहायक नदी है। इतना आपको याद रखना है, ठीक ना। यहाँ पर प्रयाग है, यहाँ पर क्या है? तो यहाँ पर एक शहर है प्रयाग। उत्तराखंड में एक पर्वत है, पर्वत का नाम है बंदर, बंदर पूंछ। पर्वत का नाम क्या है? तो यहाँ पर एक पर्वत है, पर्वत का नाम बंदर पूंछ पर्वत, ठीक ना। यहाँ पर एक पर्वत है और इस पर्वत का नाम क्या है? तो इस पर्वत का नाम है बंदर पूंछ पर्वत, बंदर पूंछ पर्वत, बंदरपूंछ पर्वत है। इस बंदरपूंछ पर्वत से एक नदी निकलती है यमुना और जाके प्रयाग में गंगा नदी से मिल जाती है। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है यमुना। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है यमुना नदी। और यहाँ पर एक शहर है, एक शहर यहाँ पर है और एक शहर यहाँ पर है, ठीक ना। यहाँ पर एक शहर जो है, इस शहर का नाम है बांदा। यहाँ पर एक शहर, इस शहर का नाम है हमीरपुर। और यहाँ पर एक शहर है जिसका नाम है इटावा, इटावा, हमीरपुर और बांदा, ठीक ना। एक नदी आती है और इटावा में आके यमुना से मिलती है। कौन सी हरे रंग की? यमुना। इटावा में आके यमुना से मिलती है। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है चंबल, चंबल नदी, चंबल नदी। कौन सी नदी है? तो नदी का नाम क्या है? नदी का नाम है चंबल नदी। एक नदी जाती है और हमीरपुर में जाके मिल जाती है। इस नदी का नाम है बेतवा, बेतवा नदी।
और एक नदी बांदा में जाकर मिल जाती है। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है केन नदी। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम केन। उत्तराखंड के बंदरपूंछ पर्वत से यमुना नदी निकलती है। इस नदी की तीन सहायक नदियां हैं, चंबल, बेतवा और केन। चंबल, बेतवा और केन, और ये तीनों की तीन नदियां कहाँ पे आकर मिलती है? चंबल नदी इटावा में, बेतवा नदी हमीरपुर में और केन नदी कहाँ? बांदा में। इन तीन शहरों के अलावा भी कई सारे महत्वपूर्ण शहर हैं जो यमुना नदी किनारे हैं, जैसे दिल्ली, जैसे नोएडा, ठीक है ना, दिल्ली है, नोएडा है, आगरा है, मथुरा है, ठीक है ना, कालपी है, ठीक है ना। तो कई सारे शहर हैं, उन कई सारे शहरों को आपको याद नहीं रखना है, ठीक है ना। ये सारी की सारी नदियां दक्षिण से गंगा नदी से आकर मिल रही हैं। कुछ ऐसी नदियां हैं जो ऊपर भाग से आकर मिलती हैं, तो हम इसी में बना देते हैं, इसी में बना देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा पहले और हूबहू ऐसे बना लेना है, और जो मैं बोलता जा रहा हूँ उनको आपको लिखता जाना है, प्रॉपर रूप से आपको नोट्स भी दिया जाएगा इसका, ठीक ना। अगला देखिएगा, इसको मैं अलकनंदा को मिटा दे रहा हूँ थोड़ा सा बनाने के लिए, ठीक है ना। इस अलकनंदा को मैंने यहाँ पर एक हिमालय है उत्तराखंड में, और उत्तराखंड में जो हिमालय है इसका नाम है कुमायूं। यहाँ पर एक हिमालय है और यहाँ पर जो हिमालय है इस हिमालय का नाम है कुमायूं हिमालय। इस कुमायूं हिमालय से एक नदी निकलती है और कन्नौज के क्षेत्र में आकर, कहाँ पर? कन्नौज के क्षेत्र में आकर गंगा से मिल जाती है। कुमायूं हिमालय से निकलती है और कन्नौज के क्षेत्र में आकर गंगा से मिल जाती है। कहीं पर कन्नौज या फिर हरदोई लिखा मिलेगा। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है रामगंगा। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है रामगंगा नदी। उत्तर प्रदेश में एक जिला है पीलीभीत। उत्तर प्रदेश में एक जिला है, जिले का नाम है पीलीभीत जिला। कौन सा जिला है उत्तर प्रदेश में? तो उत्तर प्रदेश में जिला है पीलीभीत जिला। इस पीलीभीत जिले से एक नदी निकलती है और प्रयाग के आगे गाजीपुर के क्षेत्र में जाकर, गाजीपुर के क्षेत्र में जाकर ये गंगा से मिलती है। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है गोमती। नदी का नाम क्या है? गोमती। गोमती नदी किनारे दो महत्वपूर्ण शहर बसे हुए हैं। गोमती नदी किनारे एक महत्वपूर्ण शहर है जिसका नाम है लखनऊ, और गोमती नदी किनारे एक और महत्वपूर्ण शहर है, लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं। गोमती नदी किनारे एक और महत्वपूर्ण शहर है जिसका नाम है जौनपुर। गोमती नदी किनारे एक और महत्वपूर्ण शहर है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है जौनपुर, ठीक ना। रामगंगा नदी किनारे यहाँ पर एक शहर है और रामगंगा नदी किनारे यहाँ पर जो शहर है इस शहर का नाम है बरेली। कौन सा शहर है? तो रामगंगा नदी किनारे जो शहर है उस शहर का नाम क्या है? उस शहर का नाम है बरेली, ठीक ना। चलिएगा उसके बाद आगे देखते हैं।
ये नेपाल के क्षेत्र से, कहाँ से? नेपाल। तो नेपाल के क्षेत्र से कई सारी नदियाँ निकलती हैं। एक नदी निकलती है उत्तर प्रदेश बिहार की सीमा बनाने के बाद पटना के आगे मुंगेर के आसपास के क्षेत्र में मिल जाती है। नदी का नाम है घाघरा। इस नदी का नाम क्या है? घाघरा, घाघरा नदी, ठीक ना। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है घाघरा नदी। और नेपाल के क्षेत्र से एक नदी और आती है जो घाघरा नदी में मिलती है। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है शारदा, ठीक ना। थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आप अच्छे से समझेंगे तो जिस प्रकार मुझे याद है वैसे ही आपको याद हो जाएगा। वो कई बार नदियों पर आधारित प्रश्न पूछेगा, आपसे पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण पूछ लेता है, इस प्रकार से वो प्रश्न भी पूछता है, ठीक ना। तो याद रखना है आपको, ये नेपाल से निकलती है, ठीक है ना, शारदा। और शारदा जहां पर घाघरा से मिलती है, यहाँ पर एक शहर है जिसका नाम बहराइच या बहराम घाटपुर। हम यूपी स्पेशल में भी इसी को पढ़ाएंगे आपको। नेपाल के क्षेत्र से एक और नदी निकलती है, बिल्कुल उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा से। इस ये, ये नदी जहां पर घाघरा नदी से आके मिलती है, यहाँ पर एक शहर है देवरिया। और थोड़ा ये इस साइड आपको लग जरूर रहा होगा, ये पूरा याद रखिएगा उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है। इस नदी किनारे, इस नदी का नाम की अगर बात करें तो नदी का नाम है राप्ती। और इस नदी किनारे एक शहर है और इस नदी के किनारे जो शहर है, इस शहर का नाम है गोरखपुर। नदी किनारे कौन सा शहर है? तो इस नदी किनारे एक महत्वपूर्ण शहर है जिसका नाम है गोरखपुर, ठीक है ना। उसके बाद अगला देखिएगा नेपाल के क्षेत्र से ही, उसके बाद अगला देखिएगा नेपाल के क्षेत्र से ही एक और महत्वपूर्ण नदी निकलती है। निकलती तो कई सारी हम आपको महत्वपूर्ण बता रहे हैं। इस नदी के द्वारा बिहार में अधिक मात्रा में बाढ़ आती है, इसलिए कोसी को कहाँ का शोक कहा जाता है? कोसी नदी को एक नाम दे दिया गया बिहार का शोक। कोसी को क्या बोलते हैं? बिहार का शोक नाम दे दिया गया। इसे क्या नाम दे दिया गया? तो इसको एक नाम दे दिया गया बिहार का शोक, ठीक है ना। तो ये महत्वपूर्ण नदी है। उसके बाद पश्चिम बंगाल में यहाँ पर एक पहाड़ी है और पहाड़ियों का नाम याद रखना है दार्जिलिंग। और दार्जिलिंग जो पहाड़ी है, कौन सी पहाड़ी है? दार्जिलिंग पहाड़ी है, चाय और कॉफी के लिए जानी जाती हैं। इन दार्जिलिंग पहाड़ियों से एक नदी निकलती है और फरक्का बांध के समीप आकर मिल जाती है। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है महानंदा। नदी का नाम क्या है? तो इस इन, इस नदी का नाम है महानंदा नदी, ठीक है ना। ये गंगा नदी तंत्र है, ठीक है ना। आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा लेकिन डिफिकल्ट नहीं है, अगर आप अच्छे से चीजों को समझेंगे तो बहुत आसान है, ठीक है ना, बहुत आसान है। और आप आराम से एग्जाम में अपने प्रश्नों को कर सकते हैं, आराम से एग्जामिनेशन में आप अपने प्रश्नों को कर सकते हैं। इतना बस आपको याद रखना है, इतना बस आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिएगा, हो गया। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप लोग, चले आगे बढ़े। ये गंगा नदी, अब देखिए प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। आगे वाली दिशा पूरब होती है, पीछे वाली दिशा पश्चिम होती है। गंगा की सबसे पूर्वी सहायक नदी कौन सी में है? दार्जिलिंग पहाड़ियों से निकलने वाली महानंदा सबसे पूर्वी सहायक नदी। पूछ लेगा गंगा की सबसे पश्चिमी सहायक नदी है, तो सबसे पश्चिम मतलब पीछे, तो सबसे पश्चिम कौन से मिल रही है? रामगंगा। गंगा नदी की सबसे लंबी सहायक नदी, तो लंबी सहायक नदी कौन सी हो जाएगी? तो लंबी सहायक नदी हो जाएगी आपकी यमुना। यमुना गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी है। गंगा की एक ऐसी सहायक नदी का नाम बताइएगा जो झील से निकलती है, गोमती के झील से निकलती है। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में एक झील है फुलहर झील, फुलहर नामक फुलहर झील से निकलती है, फुलहर, ठीक है ना। उसके बाद गंगा की एक ऐसी नदी, एक ऐसी सहायक नदी का नाम बताइएगा, गंगा की एक ऐसी सहायक नदी का नाम बताइएगा जो पठार से निकलती है। कौन सी? सोन नदी है। किस पठार से निकलती है? तो यहाँ पर एक पठार, इस पठार का नाम क्या है? इस पठार का नाम है आपके अमरकंटक पठार। तो ये अमरकंटक पठार से निकलती है। बस इतनी सी बातें हैं और इन बातों को आपको याद रखना है, ठीक ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। चलिए आगे बढ़े। एक गंगा नदी है, कौन सी नदी है? तो इस नदी का नाम है, इस नदी का नाम है गंगा, ठीक ना। आगे देखते हैं। अब गंगा नदी के बाद एक देखिएगा, इस गंगा नदी से संबंधित प्रश्न मैं कराऊंगा आपको। कब कराऊंगा? जब आपका एग्जामिनेशन होगा पास में, और एग्जामिनेशन जब आपका पास में होगा तब एक कराया जाएगा, लगभग 10 मार्च के बाद। 22 मार्च को आपका एग्जाम है, 10 मार्च के बाद हम ये आपको कराएंगे। तो सारे के सारे मैं एक टॉपिक से उठा के सारे अंत तक के सारे क्वेश्चन आपको करा दूंगा, ठीक है ना। इसके लिए निष्फिक्र रहिए आप लोग। अगली नदी पढ़ते हैं, इस नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी। अगली नदी जो हमारी है, इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी। देखिएगा कौन सी नदी है, तो ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है ना। समझिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी की बात करते हैं अगर हम, समझिएगा अच्छे से। तिब्बत में, तिब्बत में मानसरोवर झील के आसपास का क्षेत्र चेमा युंग डुंग, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर मानसरोवर झील के आसपास का क्षेत्र है। यहाँ से एक नदी निकलती है और यहाँ से जो नदी निकलती है ब्रह्मपुत्र है, लेकिन यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? सांगपो। और सांगपो का अर्थ क्या होता है? तो सांगपो का अर्थ होता है शुद्ध करने वाला। सांगपो का अर्थ क्या होता है? तो सांगपो का अर्थ होता है शुद्ध करने वाला। एक ऐसी नदी जो यहाँ के लोगों को शुद्ध करती है, उसी को सांगपो नाम दे दिया गया, ठीक है ना। उसके बाद ये नदी ऐसे आगे बढ़ रही होती है, यहाँ पर एक पर्वत है और यहाँ पर जो पर्वत है नामचा, नामचा बारवा, यहाँ पर एक पर्वत है, इस पर्वत का नाम है नामचा बारवा पर्वत, ठीक ना। इस नामचा बारवा पर्वत से यह घुमाव लेती है और सबसे पहले जिस राज्य में प्रवेश करती है, यहाँ पर एक राज्य है और जिस राज्य में प्रवेश करती है इस राज्य का नाम है अरुणाचल प्रदेश। राज्य का नाम क्या है? तो राज्य का नाम है अरुणाचल प्रदेश। जिस दर्रे से प्रवेश करती है इस दर्रे का नाम है यांगयाप दर्रा। यांगयाप दर्रा। यहाँ पर जो दर्रा है इस दर्रे का नाम क्या है? तो इस दर्रे का नाम है आपके यांगयाप दर्रा, ठीक ना। अब ये नदी ऐसे प्रवाहित हो रही है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में इस नदी को एक नाम दे दिया गया और अरुणाचल प्रदेश में इस नदी को एक नाम दे दिया गया। अरुणाचल प्रदेश में इस नदी को नाम दे दिया गया दिहांग नदी। अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जानते हैं? तो अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग के नाम से जानते हैं, दिहांग नदी, ठीक ना। दिहांग नदी यहीं पर दिहांग गार्ज का निर्माण करती है। गार्ज क्या होता है? तो भी आकार की घाटी को, भी आकार की गहरी घाटी को गार्ज कहा जाता है। भी आकार की गहरी घाटी को गार्ज कहा जाता है। जब ये नदी पर्वतों से नीचे उतरती है तो गहरे गहरे गार्जों का निर्माण कर देती है। अरुणाचल प्रदेश में दिहांग गार्ज, ठीक ना। अरुणाचल प्रदेश में दिहांग गार्ज, ठीक ना। चलिए, इस दिहांग, दिहांग नदी से दो छोटी छोटी सी नदियां आके मिलती हैं अरुणाचल प्रदेश में। एक नदी का नाम क्या है? तो एक नदी का नाम है दिबांग नदी और एक नदी का नाम क्या है? तो एक नदी का नाम लोहित। दिबांग और लोहित, ये दो नदियां हैं, दिबांग नदी और लोहित नदी। तो दिबांग और लोहित नदियों के मिलने के बाद, दिबांग और लोहित नदियों के मिलने के बाद इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। इसका नाम क्या हो जाता है? दिबांग और लोहित नदियों के मिलने के बाद इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। अब ब्रह्मपुत्र नाम से ये आगे बढ़ती है और असम में पहुंचती है। तो असम में यहाँ पर एक द्वीप है, द्वीप अब भाषा में टापू, इंग्लिश में आइलैंड। तो द्वीप किसे कहते हैं? जमीन का एक ऐसा टुकड़ा, भू, एक जमीन का एक ऐसा भूभाग या एक ऐसा भूखंड जिसके चारों ओर जल हो, उसको हम द्वीप कहते हैं। एक ऐसा भूखंड जिसके चारों ओर जल हो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम द्वीप कहते हैं, ठीक ना। तो आपको याद रखना है। तो यदि द्वीप है और अगर ये द्वीप सागर में है तो सागरीय द्वीप, महासागर में तो महासागरीय द्वीप, और नदी में है तो नदी द्वीप। नदी में है तो इसी को क्या नाम दिया जाएगा? नदी में है तो इसी को नाम दे दिया जाएगा नदीय द्वीप। तो इस नदीय द्वीप का नाम क्या है? तो इस नदीय द्वीप का नाम है माजुली। आपसे पूछा जाएगा माजुली द्वीप किस राज्य में है? तो असम में है। और ये विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप, विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप। तो विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप का नाम माजुली, ठीक ना। केंद्र सरकार ने इस नदीय द्वीप को जिला घोषित कर दिया। पहले नदिया जिले, सॉरी सदिया जिले के अंतर्गत आता था, लेकिन अब उन्होंने, हमारी केंद्र सरकार ने माजुली द्वीप पर रहने वाले लोगों को एक द्वीप ही का या माजुली द्वीप को एक जिले का दर्जा दे दिया। तो माजुली अब एक जिला है। तो माजुली अब एक जिला है, इसके संदर्भ में हम एक बात कह सकते हैं, भारत का, अच्छे सुनिएगा, भारत का पहला नदीय द्वीपीय जिला। समझाएं फिर से, भारत का पहला नदीय द्वीपीय जिला कौन सा है? तो माजुली। एक नदी में एक द्वीप है और उसे जिला घोषित किया कर दिया गया माजुली को, ठीक ना। तो इसके संदर्भ में क्या लिखेंगे, भारत का पहला, भारत का पहला नदीय द्वीपीय जिला, नदीय द्वीपीय जिला, भारत का पहला नदीय द्वीपीय जिला, ठीक ना। भारत का पहला नदी द्वीपीय जिला कौन सा है? माजुली, ठीक ना। अगला देखिएगा, यहां से नदी आगे बढ़ती है, ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा असम में अधिक मात्रा में बाढ़ आती है। ब्रह्मपुत्र नदी असम में आके इतना हिमालय से आ रही है, हिमालय, हिमालय की नदियां हैं, तो इतने ज्यादा मात्रा में शिवालिक हिमालय को काटते हुए आगे बढ़ती है, इतने ज्यादा मात्रा में अपने साथ अवसादों को लाती है कि उन अवसादों के कारण इसका मार्ग अवरुद्ध हो जाता है, और अवसादों के कारण इसका मार्ग अवरुद्ध हो जाने के कारण यह नदी क्या करती है, अपना मार्ग बदल लेती है, और मार्ग बदल लेने के कारण ही असम के क्षेत्र में इस नदी के द्वारा अधिक मात्रा में बाढ़ आ जाती है। असम में इस नदी के द्वारा अधिक मात्रा में क्या जाती है, बाढ़, इसलिए ब्रह्मपुत्र नदी को असम का शोक कहा जाता है, ठीक ना। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे ब्रह्मपुत्र नदी को कहाँ का शोक, असम का शोक क्या कहा जाता है। तो इसको एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया असम का शोक, ठीक ना। आगे नदी बढ़ेगी, इस नदी से दो छोटी छोटी सी नदियां आके मिलती हैं। एक नदी का नाम है मानस, एक नदी का नाम है मानस नदी, और एक नदी का नाम है सुवनसिरी, सुवनसिरी, मानस नदी और सुबनसिरी नदी, ठीक ना। उसके बाद ये नदी यहां से पश्चिम बंगाल में चली जाती है, और पश्चिम बंगाल में जैसे जाती है इस नदी का नाम हो जाता है जमुना। तो ब्रह्मपुत्र नदी को पश्चिम बंगाल में, सॉरी पश्चिम बंगाल नहीं बांग्लादेश, ठीक ना, पश्चिम बंगाल नहीं बांग्लादेश।
जमुना नदी कहाँ चली जाती है? तो जमुना नदी चली जाती है आपकी बांग्लादेश। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जमुना नदी बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी किस नाम से जानते हैं? जमुना। यहाँ पर मणिपुर राज्य है और मणिपुर राज्य में यहाँ पर मणिपुर पहाड़ी है। कौन सी पहाड़ी है? मणिपुर पहाड़ी, मणिपुर राज्य में। और इस मणिपुर पहाड़ी से एक नदी निकलती है और जमुना नदी में आकर मिल जाती है। नदी की अगर बात करें तो इस नदी का नाम है बराक नदी। नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम बराक। ये जमुना नदी है। यहाँ पर आपको याद होगा हमने बताया था कि बांग्लादेश में एक गंगा नदी आ रही है और गंगा नदी को बांग्लादेश में, ये बांग्लादेश से मान लीजिएगा, ये गंगा आ रही है। गंगा नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है पद्मा। तो पद्मा नदी जा रही है और पद्मा जमुना से मिल जाती है। जब पद्मा और जमुना आपस में मिल जाती हैं, जब पद्मा और जमुना आपस में मिल जाती हैं तो किस नदी का निर्माण कर देती हैं? ये निर्माण कर देती हैं मेघना नदी का। किस नदी का निर्माण कर देती हैं? मेघना नदी का। और मेघना नदी ही अंतिम रूप से जाकर अरब सॉरी बंगाल की खाड़ी में अपना पानी गिराएगी, ठीक ना। आपको ये भी याद होगा कि यहाँ पर जहाँ से गंगा नदी दो भागों में विभाजित होती है, यहाँ पर जो बांध है, इस बांध का नाम है फरक्का। कौन सा बांध है? फरक्का। एक तो पद्मा हो गई और दूसरी भारत में जो बहती है इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है हुगली। तो हुगली नदी और मेघना नदी के बीच का क्षेत्र ये वाला, हुगली और मेघना नदी के बीच वाले क्षेत्र को एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया सुंदरबन डेल्टा। सुंदरवन डेल्टा क्या नाम दे दिया गया इसको? तो इसको एक नाम दे दिया गया और इसको एक नाम दे दिया गया सुंदरबन डेल्टा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सुंदरबन डेल्टा भारत के किस राज्य में है, तो सुंदरबन डेल्टा भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में, ठीक ना। अगला समझिएगा अच्छे से, यहाँ पर अगला समझिएगा, यहाँ पर सिक्किम में एक ग्लेशियर है जिसका नाम है जेमू। सिक्किम में एक ग्लेशियर है और इस ग्लेशियर का नाम क्या है? तो इस ग्लेशियर का नाम है जेमू ग्लेशियर। इस जेमू ग्लेशियर से एक नदी निकलती है और जमुना नदी से जाकर मिलती है। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है तिस्ता नदी। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है तिस्ता नदी। ये आपको याद रखना है, जेमू ग्लेशियर से नदी निकलती है, ठीक है ना। तो ये ब्रह्मपुत्र नदी है, इतनी ब्रह्मपुत्र नदी बाहर विश्व के तीन देशों में बहती है। तिब्बत, तिब्बत में सांगपो कहते हैं, उसके बाद भारत आती है और भारत के बाद कहाँ चली जाती है? बांग्लादेश। अगर ऐसे देखेंगे तो बहुत डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन जैसे जैसे मैंने ड्रॉ किया था वैसे वैसे करेंगे ना, बहुत सिंपल लगेगा, बहुत सिंपल। दिहांग कहाँ पर इसका नाम है? अरुणाचल प्रदेश में। किस राज्य में भारत के सबसे पहले आती है? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? दिहांग नाम से। किस दर्रे से प्रवेश करती है? यांगयाप दर्रा से। किस किस पर्वत से घुमाव लेती है? नामचा बारवा। नामचा बारवा कहाँ पर है? पढ़ा चुका हूं मैं आपको, कहाँ पर है? तिब्बत में है। भारत के कितने राज्यों में आती? दो, एक का नाम अरुणाचल, दूसरे का नाम असम। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप का नाम माजुली, किस राज्य में? असम में। किस नदी पर? ब्रह्मपुत्र, ठीक है ना। तो बना लीजिएगा इसको। आज दो नदियां पढ़ाई, दो नदियां कल, उसके बाद धीरे धीरे बढ़ेंगे ऐसे ही, ठीक है ना। बनाइएगा, ठीक है ना। चलेगा, इसके आगे आपसे कल मुलाकात होती है तो कल इसी के आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।